श्री राम जन्मभूमि आंदोलन के संघर्षमयी इतिहास में कार सेवकों का अमूल्य योगदान है। उसी श्रृंखला में पंडित बछराज चौक में हिंदू रक्षा समिति द्वारा उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस का चांदी का गदा देकर सत्कार किया गया। ज्ञात हो कि उप मुख्यमंत्री फडणवीस ने भी राम जन्मभूमि आंदोलन में कार सेवा दी थी। राम जन्मभूमि आंदोलन के दौरान शामिल हुए उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस का कार सेवक के तौर पर चांदी का गदा देकर सत्कार किया गया। हिंदू रक्षा समिति की तरफ से सत्कार समारोह आयोजित किया गया था। फडणवीस ने सत्कार के दौरान कहा कि रामलला हम लाएंगे, भव्य मंदिर बनाएंगे का नारा आज सही साबित हुआ। 500 वर्षों की प्रतीक्षा के बाद रामलला विराजमान होंगे। यह हर किसी के लिए आनंद का क्षण है। समिति की ओर से महास्थित पंडित बछराज व्यास चौक पर शनिवार को श्री राम महोत्सव का आयोजन किया गया। इस दौरान संत साहित्य के अध्येता श्री राम जोशी का सत्कार किया गया। इस कार्यक्रम में संजय शिरपुरकर, सुनील काबरा आदि उपस्थित थे। कार्यक्रम के दौरान जय जय सिया राम, अयोध्या आए मेरे राम, शिव शिव शंभू, लागी मेरी प्रीत जैसे आदि गाने से वातावरण भक्तिमय हो गया।
उद्घाटन होने वाला है और 500 साल के इंतजार के बाद प्रभु श्री राम लला अपने स्थान पर वापस विराजित होने वाले हैं। ये 500 साल का संघर्ष, कई लड़ाइयां हुई और ये सारी लड़ाइयों के बाद 6 दिसंबर 1992 को, मुझे आज भी याद है, सुबह का समय था, स्टेज लगा हुआ था, हजारों कार सेवक वहां पर थे, स्टेज के ऊपर हमारे सारे नेता थे। वो कह रहे थे कार सेवकों को कि हमें कार सेवा करनी है और सारे कार सेवकों ने तय कर लिया ये कलंक का ढांचा नीचे आएगा और सारे कार सेवक ढांचे की ओर चले गए। हम सब लोग वहां पर पहुंचे, ढांचे के पास पहुंचे, कई कार सेवक ढांचे पर चढ़ गए और ढांचे को नीचे गिरा दिया और हमारे राम जी का मंदिर वहां पर तैयार हो गया। रातों रात जी का मंदिर वहां पर तैयार हुआ। उस समय हमारा नारा था, राम लला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे। लेकिन 1992 में नारा बदला और फिर नारा क्या हुआ? राम लला हम आएंगे, मंदिर भव्य बनाएंगे।
और ये भव्य मंदिर अब वहां बन चुका है और वहां पर रामलला की मूर्ति फिर से विराजित हो रही है और हमारे प्रधानमंत्री जी के हाथों से उसकी प्राण प्रतिष्ठा होगी। कुछ लोग आज भी ऐसे हैं जो कहते हैं हम 22 तारीख को अयोध्या नहीं जाएंगे। अरे ये लोग, ये लोग किस मुंह से जाएंगे? ये वो लोग हैं जिन्होंने 2007 में सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दिया था कि राम ये तो काल्पनिक है, ऐसा तो कोई मंदिर था ही नहीं, ऐसा कोई हमारे पास सबूत नहीं है कि राम जी का जन्म ये अयोध्या में हुआ था। ये वो लोग हैं जिन्होंने 2011 में हलफनामा दिया था और कहा था कि राम सेतु नाम का कोई सेतु अस्तित्व में नहीं है, क्योंकि राम जी तो काल्पनिक थे, इसलिए इस सेतु को तोड़ भी दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ऐसे जो सारे नालायक है वो आज भी अयोध्या नहीं।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।